सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप ठगी के शिकार हो गए, थाना में आवेदन देंगे तो थानेदार आपके दिए हुए पैसे को रिफंड भी नहीं करवा पा रहे हैं। यानी अगर टावर के नाम पे आपसे ठगी किया जाता है तो वो पैसे आपके डूब गए। कोई भी, सबसे पहले आपको बता दें कि कोई भी कंपनी ना किसी को मैसेज करती है, ना किसी को फ़ोन करती है कि आपका ज़मीन चाहिए, आपका छत चाहिए हमें टावर लगाने के लिए। सच्चाई ये है कि सभी कंपनियों के टावर जो लगाए जाते हैं, उसका लोकेशन खुद ही कंपनी के मालिक ट्रैक करते हैं और देखते हैं कि इस जगह पे टावर लगाया जा सकता है, कितने हमारे कस्टमर हैं और यहाँ से आसपास में जो टावर लगा हुआ है उसकी दूरी कितनी है, ये लो रेंज में है या हाई रेंज में है, मीडियम रेंज में है, ये सब कुछ देखने के बाद टावर कंपनी के मालिक खुद अपना वो अधिकारी को भेजते हैं और इसके बाद टावर लगाने का प्रक्रिया शुरू होता है। लेकिन अगर आप किसी विज्ञापन को देखकर आपके द्वारा किसी विज्ञापन को देखकर फ़ोन किया जाता है या आपको फ़ोन आता है, मैसेज आता है, ईमेल आता है और उसके द्वारा आप टावर लगवाने के प्रोसेस को पूरा करने में लगते हैं, तो आपको पहले तीस लाख एडवांस, चालीस लाख, पचास लाख एडवांस देने की बात कही जाएगी, तीस हज़ार से चालीस लाख रुपए प्रति माह किराया देने की बात कही जाएगी, दो से तीन लोगों को नौकरी देने की बात कही जाएगी, लेकिन ये सारा फर्जी है। मोबाइल कंपनी के नाम पर एजेंसी चलाने वाले से जब हमने संपर्क किया तो पता चला कि जो बात करने वाली लड़कियाँ होती है, ज़्यादातर लड़कियों को रखा जाता है ताकि वो लोगों को अपने तरफ आकर्षित करे और जाल में फंसाए और इसके बाद उनके और लोग होते हैं जो सीनियर ऑफिसर, सीनियर अधिकारी बनकर लोगों को ठगते हैं। यहाँ तक कि अगर आप पैसे एक बार दिए, दो बार दिए, तीसरी बार देने में आनाकानी करते हैं तो धमकी तक दिया जाता है। ऐसा ही एक मामला सामने आया है जिसमें बताया जाता है कि टावर लगाने के नाम पे एक मैसेज आता है और बीएसएनएल के टावर के नाम पे, और इसके बाद उसे फंसा लिया जाता है। टोटल डॉक्यूमेंट्स लेने के बाद उससे कुछ पैसे लिए जाते हैं कि हम ये पेपर तैयार करा रहे हैं जिसके लिए आपको ये चार्ज पे करना होगा। इसके बाद आपका चेक चेक तैयार कर किया जा रहा है, इसके लिए आपको ये जो सरकार का रूल है उस रूल रूल के हिसाब से आपको इतना पैसा इसके चार्ज दिए जाएंगे। इस तरह से बातें करके हज़ारों नहीं लाखों रुपए ठग लिए जाते हैं और इसके बाद जब लाखों का ठगी हो जाता है तो पता चलता है उस व्यक्ति को कि हम ठगी के शिकार हो चुके हैं। तो ऐसी नौबत ना आए, इसलिए आप किसी भी तरह का विज्ञापन, फर्जी वीडियो देखकर, यूट्यूब पे वीडियो देखकर इस तरह के फर्जी वेबसाइट के चक्कर में ना पड़े। सही सच्चाई ये है कि टावर कंपनियों का टावर लगाने के लिए ना कोई वेबसाइट होता है, ना कोई नंबर होता है, ना कोई विज्ञापन होता है। अगर टावर लगाना है तो कंपनी के मालिक खुद इसको ट्रैक करते हैं और जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया, उसके हिसाब से टावर लगाया जाता है, चाहे वो बीएसएनएल हो या कोई भी कंपनी का टावर हो। टावर लगाने, एक टावर लगाने के लिए कंपनी को करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ते हैं, एनओसी लेने से लेकर टोटल मटेरियल खरीदने तक। इतना आसान नहीं होता है टावर लगाना, लेकिन अगर कहीं टावर लगाना है तो इसके लिए कंपनी खुद अपने अधिकारी को उस जगह पर भेजकर और इसके लिए सब कुछ, सारा डॉक्यूमेंट से लेकर सब कुछ अधिकारी खुद ही तय करते हैं, किसी को मैसेज या फिर मेल करके बिल्कुल नहीं। इस तरह के अगर आपको कोई वेबसाइट दिखे, कोई वीडियो दिखे तो समझ लेना कि वो फर्जी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि साइबर अपराध रोकने के लिए जो साइबर एक्सपर्ट हैं, अधिकारी हैं, वो इस तरह के वीडियो, इस तरह के वेबसाइट, इस तरह के विज्ञापन पे कड़ी नज़र रखे हैं। तो ऐसे विज्ञापन देने वाले, ऐसे वेबसाइट बनाने वाले भी अलर्ट हो जाएं। कानूनी कार्रवाई चल रही है, कई फर्जी लोगों को पकड़ा भी गया है, जेल भेजा गया है और आगे भी ये कार्रवाई जारी रहेगी। तो ये रिपोर्ट अगर आपको अच्छा लगा हो तो शेयर करें ताकि लोग ऐसे फर्जी टावर लगवाने के झांसे में ना आए। और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आगे का अपडेट का नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलते रहे।